हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं Senpai Network और आज हम फिर से एक Hindi डब एनिमे अपडेट के बारे में वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो बेसिकली अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर्स हो या फिर एनिमे Hindi डब के बारे में कदर करते हो तो फिर आप लोगों को पता ही होगा कि लास्ट तीन महीनों में हमें बहुत एनिमे Hindi डब में देखने को मिल चुका है। और बस यही नहीं, लास्ट वीक को मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने कहा था कि शायद पीवीआर में पहली बार के लिए दो एनिमे मूवीज हिंदी में रिलीज होने वाला है। तो अगर आपको उस न्यूज के बारे में डिटेल्स में जाना है तो फिर मैं रिकमेंड करूंगा कि ऊपर एक लिंक है, उसे दबा दीजिए। लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपको कह देना चाहूंगा कि उस वीडियो में मैंने कहा था कि माई हीरो एकेडमिया मूवी थ्री हिंदी में पीवीआर में आ सकता है, लेकिन अगर आप अब जाके पीवीआर सिनेमाज वेबसाइट चेक करेंगे तो फिर आपको देखने को मिलेगा लैंग्वेज हिंदी से बदलकर जापानीज हो गया है, यानी कि ये मूवी रिलीज होगा इंग्लिश सब्ड वर्जन में। लेकिन अभी भी Sword Art Online progressive Hindi language में ही है, तो शायद हम थोड़ा सा उम्मीद अभी भी रख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको ज्यादा डिस्ट्रैक्ट नहीं करूंगा, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा कि आज हमारे पास एक और Hindi dubbed anime related news है, तो इसलिए बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फिर से अगर हम काउंटिंग करें तो फिर हमें देखने को मिलेगा कि इस साल सच में बहुत सारे एनिमे मूवीज इंडिया में ऑफिशियली आ चुका है। और सच कहे तो यही अंत नहीं है, क्योंकि अभी भी साल खत्म होने में दो महीने बाकी है, तो शायद हमें और भी कई सारे चीजें देखने को मिल जाए। और आज मैं जिस हिंदी एनिमे के बारे में अपडेट देने वाला हूँ वो है Netflix से रिलेटेड। जी हाँ गाइस, एनिमे हिंदी के मामलों में Netflix हमें डिसअपॉइंट नहीं कर रहा, मतलब वो लोग रेगुलरली कुछ नया चीज ला ही रहे हैं। जैसे कि अक्टूबर की शुरुआत में ही उन्होंने लाया था पोकेमॉन मूवी 23, वो भी बिल्कुल Hindi डब में, और एक बार फिर से वो लोग एक एनिमे मूवी हिंदी में ला रहे हैं। तो ये न्यूज एक्चुअली लगभग एक महीना पुराना हो चुका है और इसके बारे में मुझे रिसेंटली पता चला है। बट एनीवेज, जो एनिमे फिल्म Netflix में हिंदी में रिलीज होने वाला है उसका नाम है France-Luxembourg animated the summit of the gods. जी हाँ गाइस, ये एक two D three D hybrid animated anime है जो कि जापानीज नहीं फ्रांस एनिमेटेड है, लेकिन ये सेम नाम का मांगा का एनिमे एडेप्टेशन है, इसलिए हम इसे एनिमे कह सकते हैं। तो एक्चुअली इसका फर्स्ट स्क्रीनिंग हुआ था कैनस फिल्म फेस्टिवल में और फ्रांस में भी ट्वेंटी सेकेंड सितंबर को इसका स्क्रीनिंग हो गया था। ये फिल्म यूएस और यूके थिएटर्स में रिलीज होगा 24 November और 26 November को रिस्पेक्टिवली, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये Netflix में वर्ल्ड वाइड रिलीज होगा 30 November को। तो ये कहानी है बेसिकली माउंट एवरेस्ट को लेकर। हमारा मेन कैरेक्टर है एक फोटोग्राफर जिसे मिलता है माउंट एवरेस्ट में मिसिंग हो गया हुआ एक माउंटेनियर का कैमरा, और उसके बाद से ये कहानी आगे बढ़ता है। अगर आप स्पॉयलर्स का परवाह नहीं करते तो इसका एक मांगा भी है और नोवेल भी है, आप उन्हें ट्राई कर सकते हो।
और मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस मूवी का हिंदी ट्रेलर इंटरनेट में अवेलेबल है। तो अगर आप चाहो तो यूट्यूब में खुद जाके सर्च कर सकते हो या फिर मैंने ऊपर कार्ड में एक लिंक दिया हुआ है, आप उसे भी चेक कर सकते हो। तो ट्रेलर से जितना दूर मुझे लगा इसका हिंदी डबिंग बहुत ही अच्छा हुआ है। और एनिमेशन क्या कहे, ट्रेडिशनल जापान से मेल खाता है शायद, लेकिन फिर भी सीजीआई नहीं है, यही सबसे बड़ी बात है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस मूवी को जरूर देखिए, क्योंकि एनिमेशन अगर रहने भी दे तो भी स्टोरी बहुत ही यूनिक है। और इस न्यूज के बावजूद भी हमारे पास एक और माइनर न्यूज है। अगर आपने बाई चांस मेरा लास्ट कम्युनिटी पोस्ट देखा होगा तो आपको पता ही होगा, और आपको शायद ये न्यूज़ थोड़ा सा अनइंटरेस्टिंग लग सकता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता ही देता हूँ कि पोकेमॉन का लेटेस्ट सीरीज यानी कि पोकेमॉन जर्नीज यूट्यूब में फ्री में अवेलेबल होने जा रहा है, वो भी हिंदी में। और एपिसोड रिलीज होगा 29 अक्टूबर से, और आपको इसका अपडेट मिलेगा Pokemon Asia official Hindi channel में। तो मुझे पता है कि एनिमे फैंस पोकेमॉन ज्यादा पसंद नहीं करते, लेकिन गाइस लेटेस्ट सीरीज है, इसलिए आप लोग चाहे तो ट्राई कर सकते हो और फ्री है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्या आप लोग the summit of the gods movie के लिए एक्साइटेड हो? मतलब पहले से ही स्टोरी अच्छा है और साथ ही साथ हिंदी में आ रहा है, इसलिए मैं जानना चाहता हूँ आप लोगों का ऑनेस्ट ओपिनियन, वो हमें नीचे बता दीजिए। ऐसे तरह तरह के अपडेट्स और videos के लिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।